स्वागत है दोस्तों आपके अपने चैनल फ्यूचर पर, जिसमें हम लेकर आए हैं 30 जनवरी से 5 फरवरी 2023 तक के साप्ताहिक currentaffairs, जो आपके प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से महत्वपूर्ण और प्रासंगिक है। आज हम शुरू करेंगे बजट से संबंधित समाचार से, क्योंकि 1 फरवरी को भारत सरकार ने अपना बजट जारी किया है। वैसे केंद्र सरकार द्वारा जारी किए गए 2023-24 के बजट के महत्वपूर्ण बिंदु पर एक वीडियो पहले से बनाया गया है, जो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। अगर बजट के महत्वपूर्ण तथ्यों को जानना चाहते हैं तो वो वीडियो ज़रूर देखें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। इसको ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कराइए, खासकर उन छात्रों को जो UPSC और स्टेट PCS की तैयारी करते हैं। इस वर्ष का बजट लॉन्ग टर्म के नज़रिए से बनाया गया है ताकि दूरगामी लाभ हो भारतीय अर्थव्यवस्था को और यह प्रगतिशील व वृद्धि केंद्रित हो, ताकि देश की प्रगति और जीडीपी में वृद्धि दर बढ़े। और इस वर्ष के आर्थिक सर्वेक्षण में भी बताया गया है कि इन सुधारों को कई लाभ होंगे। आर्थिक सर्वेक्षण से संबंधित वीडियो आपको जरूर मिलेगा। याद रखिएगा, अगर आप UPSC दे रहे हैं तो इसके जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं आपके प्री और मेंस दोनों महत्वपूर्ण हैं। और अगर आप स्टेट PCS दे रहे हैं तो इसके सारे फैक्ट्स आपके प्री और मेंस में महत्वपूर्ण हैं। तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप UPSC दे रहे हैं या स्टेट PCS दे रहे हैं। अगर आप वनडे एग्जाम भी दे रहे हैं फिर भी इसके तथ्य आपके लिए महत्वपूर्ण होंगे और इसका वीडियो जल्द ही दिया जाएगा। देखिए, इस बार के बजट में चार एल की चर्चा है। चार एल से मतलब इन्वेस्टमेंट, इंडस्ट्री, इंक्लूसिवनेस और इंफ्रास्ट्रक्चर। इन्वेस्टमेंट का मतलब निवेश पे जोर दिया जाएगा, उद्योग को बढ़ावा दिया जाएगा, इंडस्ट्री माने उद्योग, उद्योग को बढ़ावा दिया जाएगा, इंक्लूसिवनेस अर्थात समावेशी विकास किया जाएगा ताकि देश के सभी वर्गों को इसमें शामिल किया जाए, कोई वर्ग छूटे ना। और इंफ्रास्ट्रक्चर यानी अवसंरचना के विकास पर विशेष जोर दिया जाएगा, क्योंकि किसी भी देश का विकास तभी होता है जब वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर या अवसंरचना मजबूत होता है। अमेरिका में कहा जाता है कि अमेरिका महान है इस कारण यहाँ सड़कें नहीं हैं, बल्कि अमेरिका में सड़कें हैं इसलिए अमेरिका महान है। तो आप समझ सकते हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर किसी भी देश के लिए कितना महत्वपूर्ण है। और इस बजट में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और डिजिटलीकरण पर जोर दिया गया है। कई सारे 5G शोध संस्थान स्थापित किए जाएंगे, एआई लैब्स स्थापित किए जाएंगे ताकि इनका देश में विकास हो सके। इसके लिए भारत सरकार बहुत महत्वपूर्ण कार्य कर रही है। और ये उद्योगों के विकास से संबंधित कुछ आंकड़े हैं जो असल में जी ट्वेंटी से संबंधित है, तो इन आंकड़ों को एक बार जरूर देख लीजिएगा, ये आपके लिए यूजफुल होंगे। ये आंकड़ा शिक्षा से संबंधित है और भारत की राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत जीडीपी का 6% शिक्षा पर खर्च होना चाहिए, किंतु अभी यह जीडीपी का 4.5% है।
ये याद रखिएगा। और इसमें बाकी अन्य देशों का भी दिया हुआ है। इस तथ्य को दिमाग में बना लीजिए कि अगर कोई आंकड़ा चर्चा का विषय बना हुआ है तो वहां से प्रश्न बनना तय है, चाहे आपका UPSC हो, चाहे आपका स्टेट PCS हो। स्टेट PCS में सीधे प्रश्न पूछ लेता है, UPSC में घुमा के प्रश्न पूछता है, लेकिन यहाँ से प्रश्न आएगा ही आएगा। कहाँ आएगा ये नहीं पता, लेकिन UPSC और स्टेट PCS दोनों को मिलाकर यहाँ से प्रश्न आएगा। और एक दिवसीय परीक्षा में भी यहाँ से प्रश्न बन जाते हैं, क्योंकि वहां पर सीधे फैक्ट पूछा जाता है। ठीक है, तो तैयार रहिए, इसको याद रखिए। इसमें बाकी देश के डेटा भी है, उसको जरूर देख लीजिए। इसके अलावा जितने भी आर्टिकल्स हैं उनको भी जरूर देखें, खासकर अगर आपका UPSC है, अगर आप स्टेट PCS दे रहे हैं तो सिलेक्टिव हो सकते हैं, लेकिन UPSC दे रहे हैं तो आपके पास ज़्यादा ऑप्शन नहीं है, क्योंकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्सेप्ट पढ़ना और समझना होता है, क्योंकि वो मेंस में आपके लिए यूजफुल है। इवन कि प्री में भी वैसी क्वेश्चन बनता है। तो अगर आपका UPSC है तो प्रयास करिए कि ज़्यादातर आर्टिकल्स को आप एक बार पढ़ लीजिए, ठीक है। और जितना वीडियो बनाया गया आपके पूरे हफ्ते का सारा करंट अफेयर कवर कर लेगा। इतना भरोसा रखिए कि आप चाहे जितना भी मैगजीन पढ़िए उसमें इससे ज़्यादा नहीं मिल सकता, ठीक है। और अगर आपने BPSC का एग्जाम दिया होगा तो आप देखिए दो महीने का ही करंट अफेयर बनाया गया है और दो महीने के अंदर भी ठीक ठाक लड़ गया क्वेश्चन। पचास क्वेश्चन का BPSC का बनाया गया था, उससे भी चार छः क्वेश्चन लड़ गए। तो एक एवरेज बहुत अच्छा है। आप एक बार मैच करेंगे तो आपको खुद ही आश्चर्य होगा और आप देखेंगे कि इस वर्ष तो पेपर में क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे। जब UPSC का 2024 का पेपर होगा तो उससे इतना प्रश्न आएगा कि आपका क्वालिफाइंग डिसाइड होगा। और मैं आपको भरोसा दिलाता हूं, अगर आप इस वर्ष 2023 का UPSC दे रहे हैं तो मेरे वीडियो से आपको इतने प्रश्न मिल जाएंगे कि current affairs के कारण आपका प्री कभी नहीं रुकेगा। प्री रुकने के कारण आपका current affairs बिल्कुल नहीं होगा। अगर आप इसके साथ, यानी अगर आप इस वीडियोस के साथ एनसीईआरटी और एक स्टैंडर्ड बुक लेके पढ़ रहे हैं तो आपका प्री मान के चलिए कि होने के पूरे चांसेस हैं। और प्री ही नहीं, ये सारा current affairs आपके मेंस इंटरव्यू तक काम आएगा। तो इस वीडियो को केवल प्री के नजरिए से ना देखिए, ये प्री मेंस इंटरव्यू सबको एक में समाहित किए हुए है और इसमें गहन अध्ययन लगा हुआ है। आप ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कराइए ताकि मैं अपने साथ और भी एक्सपर्ट्स को जोड़ सकूं जो वास्तव में अपने समय के बहुत महारथी रहे हैं, जिनके द्वारा बनाए गए मैगजीन से बाहर से प्रश्न नहीं आ पाते थे, समझ रहे हैं। तो आप सहयोग करिए, मैं उनको अपने टीम में जोड़ूंगा। आप मेरे को सब्सक्राइबर दो, मैं आपको मैटर दूंगा। यही नारे के साथ हम लोग इस वीडियो को आगे देखेंगे, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। इस बजट में एक लाख पुरालेखों को डिजिटल करने की घोषणा की गई है।
और अमृत धरोहर योजना तीन वर्षों के लागू किया गया है, जिसके तहत दलदली भूमि का ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग पर जोर दिया गया है ताकि जैव विविधता को बढ़ावा दिया जा सके, जिससे प्रदूषण पर नियंत्रण लगाया जा सके। और इस प्रदूषण पर नियंत्रण लगाने की प्रक्रिया में ही पुराने वाहनों को हटाने और नए वाहनों को लाने की बात की गई है बजट में, ताकि प्रदूषण को नियंत्रित किया जा सके। जल्द ही भारत में हाइड्रोजन ट्रेन दौड़ेंगी। देखिए, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि दिसंबर में शुरू हो जाएगा हाइड्रोजन आधारित ट्रेन। इसमें ईंधन के रूप में हाइड्रोजन का प्रयोग किया जाएगा और ऑक्सीकारक के रूप में ऑक्सीजन का। जब ये दोनों मिलेंगे तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा ऊष्मा का निर्माण होगा, उसको ऊर्जा में बदल दिया जाएगा और उत्सर्जन के रूप में गर्म एच टू ओ यानी जलवाष्प प्राप्त होगा। यानी इस यातायात व्यवस्था में कोई भी प्रदूषण नहीं होगा, इमिशन और उत्सर्जन के नाम पर केवल जलवाष्प निकलेगा, जिससे पर्यावरण को कोई क्षति नहीं पहुंचेगी। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है और इसको याद रखिएगा। और 2025-26 तक पेट्रोल में 20% एथेनॉल मिश्रण करने का लक्ष्य रखा गया है, ताकि भारत पेट्रोलियम पदार्थ पर कम निर्भर हो, एक्सपोर्ट्स पे डॉलर कम खर्च हो और प्रदूषण भी कम हो। ठीक है, तो ये बहुआयामी लक्ष्य, कुछ चीज़ें बहुआयामी होते हैं, उनका एक प्रभाव नहीं होता, कई सारे प्रभाव होते हैं। और जब आप ऐसी चीज़ों को मेंस में लिखेंगे तभी आपको नंबर मिलेगा। ठीक है, एक आयामी पे नंबर नहीं मिलता है। तो इन चीज़ों को दिमाग में बनाए रखिए कि कैसे मैं एक चीज़ को कई सारी चीज़ों से जोड़ रहा हूँ। ये आपके मेंस में बहुत महत्वपूर्ण होगा लेखन शैली में। और इस वर्ष भारत के बजट में लैब में विकसित हीरे यानी एल जी डी या लैब ग्रोन डायमंड्स के निर्यात का लक्ष्य रखा गया है। इसके लिए सस्ती तकनीक विकसित करने की जिम्मेदारी आईआईटी मद्रास को दिया गया है। इस वर्ष के बजट में आदिवासी समुदाय के लिए चार गुना वृद्धि की गई है, जिससे इस वर्ग का विकास हो और ये लोग भारत के मुख्य धारा में शामिल हो सकें। पीएम श्री या PM school for rising India योजना के लिए बजट में 122 परसेंट का इजाफा किया गया है या 122 परसेंट की वृद्धि की गई है। यह योजना 2022 से 2027 तक के लिए लागू किया गया है। इन पाँच वर्षों में लगभग पंद्रह हजार स्कूलों को विकसित और उन्नत किया जाएगा ताकि छात्रों को सभी आधुनिक सुविधाएँ मिलें और वो भविष्य की चुनौतियों के लिए तैयार रहें। वर्ष 2023 को अंतर्राष्ट्रीय मिलेट वर्ष घोषित करवाने में अहम भूमिका निभाने के बाद भारत सरकार द्वारा मोटे अनाजों के प्रचार और प्रयोग में वृद्धि के लिए बजट में श्री अन्न नाम की योजना शुरू की गई है। यह योजना इस वर्ष की सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि यह योजना नया है और इस वर्ष लागू है और इस वर्ष अंतर्राष्ट्रीय मिलेट वर्ष भी घोषित किया गया है। तो इसको याद रखिएगा कि श्री अन्न योजना है क्या, किससे संबंधित है। अगर ऐसे प्रश्न पूछ लिया तो फिर कुछ लोगों को लगा पता नहीं कहाँ से पूछ लिए हैं।
प्राकृतिक कृषि के लिए पीएम प्रणाम योजना शुरू करने की घोषणा 2023-24 के बजट में किया गया है, जिसमें कृषि में रासायनिक उर्वरकों या केमिकल फर्टिलाइजर के संतुलित प्रयोग को प्रोत्साहित किया जाएगा। इसके अलावा रासायनिक उर्वरकों के विकल्प की भी तलाश की जाएगी। अगर इसका विकल्प मिल जाता है तो किसान उनका प्रयोग करेंगे, जिससे पर्यावरण में कम से कम प्रदूषण हो और इसके उपभोक्ताओं के स्वास्थ्य पर भी नकारात्मक प्रभाव ना पड़े। क्योंकि जब आप प्राकृतिक खाद या उर्वरकों का प्रयोग करते हैं तो उससे उत्पन्न अनाज स्वास्थ्य के लिए ज़्यादा लाभकारी होते हैं। इस योजना में एक करोड़ किसानों को जोड़ने की योजना है। पीएम कुसुम योजना को वर्ष 2026 तक बढ़ा दिया गया है। ये योजना सौर ऊर्जा आधारित पंप से संबंधित है। इस वर्ष के आर्थिक सर्वेक्षण या इकोनॉमिक सर्वे में कहा गया है कि जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए या लड़ने के लिए कृषि क्षेत्र में सुधारों की ज़रूरत है। अगर यह सुधार नहीं किए गए तो किसानों और किसानों की उत्पादकता पर प्रभाव पड़ सकता है। मध्य प्रदेश में लाडली बहना योजना शुरू की गई है। इसके तहत आयकर चुकाने वाली महिलाओं को छोड़कर प्रत्येक महिला को हज़ार रुपया प्रति माह दिया जाएगा। इसके अलावा मध्य प्रदेश में लाडली लक्ष्मी योजना भी संचालित है। अच्छा, अक्सर प्रश्न में पूछ लेता है कि यह योजना किस राज्य में संचालित है, तो अगर आप अदर स्टेट के हैं, अगर आप एम पी पी सी एस नहीं दे रहे हैं, तो केवल आप इतना जानिए कि लाडली बहना योजना मध्य प्रदेश में चलता है या वहाँ संचालित है। और अगर आप मध्य प्रदेश के हैं और वहाँ से सुन रहे हैं तो आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आयकर के अलावा बाकी सभी महिलाओं को हज़ार रुपया महीना मिलेगा। ये तथ्य याद रखिए कि क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण है। आप सारी योजनाओं पे ध्यान रखिएगा। आप एक चीज़ को ध्यान रखिए कि हर पेपर में दो चार क्वेश्चन आपको योजनाओं से मिल जाता है, और तो ऐसा नहीं कि आपको सारी योजनाएं पढ़नी है, आपको केवल वही योजनाएं पढ़नी है जो उस साल चर्चा का विषय रही हैं और उन्हीं से प्रश्न पूछता है। ठीक है, तो तैयार रहिएगा योजनाओं के लिए। हर वीडियो में एक दो योजनाओं को मैं कवर कर रहा हूँ। जल जीवन मिशन अपने लक्ष्य को पूरा नहीं कर सका। देखिए कौन राज्य क्या कर रहा है, आप राज्य के खिलाफ निगेटिव ना लिखिएगा, चाहे कभी भी मेंस लिखिए, बस इतना कह दीजिए कि हाँ आंकड़ों में ये हालात हैं। जैसे जल जीवन मिशन में उत्तर प्रदेश सबसे पिछड़ा हुआ है, ठीक है, तो ये डेटा याद रखिएगा। अगर आप यूपी के हैं, झारखंड के हैं तो देख लीजिए, ये क्रम है कि सबसे पीछे कौन, उनसे आगे कौन है। हिमाचल प्रदेश का परिवहन विभाग पूरी तरह से इलेक्ट्रॉनिक वाहन यानी ई वाहन का उपयोग करने वाला देश का पहला परिवहन विभाग बन गया है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आजकल लोग ज़्यादा एक्टिव हैं पर्यावरण के मामले में, तो इसको एकदम याद रखिए इस तथ्य को। तिहाड़ जेल में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित सर्विलांस सिस्टम और सीसीटीवी कैमरा होगा, जिससे गैर कानूनी गतिविधियों को रोकने में सहायक होगा। देखिए एआई का प्रयोग कहाँ कहाँ हो रहा है, तो एआई बहुत पावरफुल चीज़ है, हमारे सोच से परे, और इसकी क्षमता असीमित है। लेकिन अभी एआई अपने प्रारंभिक दौर में है, जैसे जैसे समय बीतता जाएगा इसका प्रयोग बढ़ता जाएगा। देखिए, एक कॉन्क्लेव हुआ है आत्मा, उसका नाम है या उसका फुल नेम है ऑटोमोटिव टायर मैन्युफैक्चरर एसोसिएशन या आत्मा। तो ये नई दिल्ली में होगा, इससे ज़्यादा आपको नहीं जानना है। कल कोई पूछ ले कि आत्मा का फुल फॉर्म क्या होता है, UPSC में अक्सर ऐसे प्रश्न पूछ लेता है। एक बार 2012 में UPSC में प्रश्न पूछ लिया कि इस कंपनी का प्रचार का टैगलाइन क्या है। तो UPSC के लिए अगर आप पढ़ रहे हैं तो न्यूज़पेपर पढ़ते रहिए और न्यूज़पेपर के उन चीज़ों को ज़रूर पढ़िए जो बहुत ज़्यादा चर्चित हैं। दुनिया में सबसे ज़्यादा एमएसएमई या छोटे और मझले उद्यम भारत में हैं। इसके बाद क्रमशः चीन, अमेरिका, जापान और जर्मनी है। और इतना याद रखिएगा कि ये छोटे और मझले उद्यम कृषि के बाद सबसे ज़्यादा रोजगार देते हैं, इसलिए यह सबसे महत्वपूर्ण है। इसके अलावा देश में यूनिकॉर्न की संख्या पचासी है, जो विश्व में तीसरा है। दुनिया में सर्वाधिक यूनिकॉर्न अमेरिका में है, दूसरे नंबर पर चाइना है। तो प्रश्न यह है कि यूनिकॉर्न क्या है? यूनिकॉर्न के बारे में मैंने पिछले वीडियो में भी चर्चा किया है और इस वीडियो में बता देते हैं कि यूनिकॉर्न उस स्टार्टअप को कहते हैं जिसका मार्केट कैप या मार्केट कैपिटल एक बिलियन डॉलर से ज़्यादा हो, ठीक है, उसी को यूनिकॉर्न कहते हैं, ये याद रखिएगा। और एक कॉकरोच होता है, माने ऐसे स्टार्टअप जो यूनिकॉर्न से छोटे होते हैं। तो इन कॉन्सेप्ट्स को दिमाग में बनाए रखिए। डाउ जोन्स, ये न्यूयॉर्क का शेयर बाजार है, इसके द्वारा अडानी इंटरप्राइजेस को अपने इंडेक्स से बाहर किए जाने की घोषणा की गई है। आंध्र प्रदेश की राजधानी विशाखापट्टनम होगी, ऐसी घोषणा आंध्र प्रदेश के सीएम ने की है। कोका कोला इंडिया अपने क्षेत्रीय रणनीति के तहत कोक स्टूडियो भारत लॉन्च करेगा। ए I S H E के रिपोर्ट के अनुसार 2020-21 में छात्रों के नामांकन या इनरोलमेंट में 7.5% या परसेंट की वृद्धि हुई है। नई शिक्षा नीति के तहत हर छात्र को पाँच असाक्षर लोगों को पढ़ाना होगा, जिसका क्रेडिट स्कोर उनको मिलेगा। इससे देश की साक्षरता दर में वृद्धि होगी। देश में वर्तमान साक्षरता दर लगभग 78% है, जिसमें तेजी से वृद्धि होगी। दिल्ली विश्वविद्यालय ने नॉर्थ कैंपस में स्थित मुगल गार्डन का नाम बदल दिया है।
अब इसका नाम गौतम बुद्ध सैनिटरी पार्क होगा। केरल में पहली बार ऐसा होगा कि एक ट्रांसजेंडर कपल एक बच्चे को जन्म देंगे। अमेरिका के कंसल्टिंग फर्म मॉर्निंग कंसल्ट के एक सर्वेक्षण के अनुसार भारतीय प्रधानमंत्री सबसे प्रसिद्ध और लोकप्रिय नेता हैं। इसमें क्रमशः प्रथम स्थान पर नरेंद्र मोदी, द्वितीय स्थान पर मैक्सिकन राष्ट्रपति एंड्रेस मैनुअल लोपेज ओब्राडोर है, तृतीय स्थान पर स्विट्जरलैंड के राष्ट्रपति एलन बेसेंट है। सिविल सेवा परीक्षा के जरिए रेलवे प्रबंधन सेवा में भर्ती या सिलेक्शन होगा। देखिए, इससे आपके सीट में भी वृद्धि होगी, ठीक है, तो इसका लाभ तो आपको मिलेगा। इस न्यूज़ का सीधा संबंध UPSC की तैयारी करने वाले छात्रों से है। भारतीय रेलवे वंदे भारत की तर्ज पर वंदे मेट्रो चलाएगा। सूरजकुंड हस्तशिल्प मेले का उद्घाटन फरीदाबाद हरियाणा में किया गया। गांव के कॉमन सर्विस सेंटर का संचालन सहकारी समितियां करेंगी। टाइम्स द्वारा आयोजित लिटरेचर फेस्टिवल का theme one world many worlds होगा। टूरिज्म पर जी ट्वेंटी देशों की बैठक कच्छ के रण में भी होगा। जी ट्वेंटी के बाकी सम्मेलनों जैसे बी ट्वेंटी आदि का भी लोकेशन याद रखिएगा, जिसका उल्लेख पिछले वीडियो में किया गया है और वह परीक्षा की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है। जी ट्वेंटी सम्मेलन के दौरान दिल्ली में फिल्म फेस्टिवल का आयोजन होगा और सरकार ने ऐसी घोषणा की है कि अब यह इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल हर वर्ष आयोजित किया जाएगा। भारत जी ट्वेंटी के मीटिंग्स में ग्रामीण और पुरातात्विक स्थलों को भी दिखाएगा, जिससे उसकी संस्कृति का प्रचार प्रसार होगा। भौतिक सोना या फिजिकल गोल्ड या फिर जो रियल में सोना हम लोग के पास होता है, अगर उसको इलेक्ट्रॉनिक्स गोल्ड रिसीट में परिवर्तित करें तो कोई कैपिटल गेन टैक्स नहीं लगेगा। इलेक्ट्रॉनिक गोल्ड रिसीप्ट्स को बीएसई या बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज द्वारा लॉन्च किया गया है। इसके कई लाभ और हानियाँ हैं। देखिए, लाभ ये है कि आप अपना जो भौतिक या फिर जो आपको फिजिकली जो सोना कैरी करना पड़ता है वो आपके पास डिजिटल फॉर्म में आ जाएगा। लेकिन हानि ये हो सकता है कि हैक होने का खतरा हो। लेकिन इसका सबसे अच्छा बेनिफिट ये है कि आप अपने पास उसको मोबाइल में सेफ रख लेंगे। वैसे क्या होगा कि अगर आपके पास मान लीजिए आधा किलो सोना है तो आपको आधा किलो अपने पीठ पे लाद के ले जाना है, सेफ्टी का खतरा है, हम्म। लेकिन अगर वो आपके पास डिजिटल फॉर्म में है तो आपको फ़ायदा उतना ही मिलेगा और सुरक्षित भी रहेगा ऑनलाइन। ये चीज़ है, और जहाँ चाहेंगे वहाँ आप उसकी पहुँच होगी, आपके पास एक्सेस होगा हर जगह से।
रिलायंस रिटेल्स डिजिटल करेंसी को स्वीकार करेगी। आपको बता दें कि डिजिटल रुपया आरबीआई का पायलट प्रोजेक्ट है, जो सीमित लोगों तक ही उपलब्ध है, जिसे जल्द ही आम लोगों को उपलब्ध कराया जाएगा। डिजिटल रुपया क्या है, इसके बारे में पिछले वीडियो में डिटेल में बताया गया है। अगर आपने पिछले वीडियो देख रखा है तो आपको पता होगा, अगर आपने नहीं देख रखा है तो आप कमेंट करिए, इस पर भी एक वीडियो बना दिया जाएगा। और ये याद रखिए, बहुत महत्वपूर्ण है। जल्द ही सोलहवें वित्त आयोग का गठन किया जाएगा। अभी पंद्रहवें वित्त आयोग का कार्यकाल चल रहा है, जिसके द्वारा वर्ष 2025-26 तक की सिफारिश की गई है। ये अब तक पहली बार है कि किसी वित्त आयोग की सिफारिश छः वर्ष तक लागू हुई है, अन्यथा वित्त आयोग की सिफारिश पाँच वर्ष के लिए ही होती है। इस वर्ष बहुआयामी गरीबी में कमी आई है। देखिए, ये डेटा बहुत यूज़फुल है, इसको ज़रूर याद करिए। यहाँ से प्रश्न आएगा और जब मेंस में इस डेटा का अगर आपने प्रयोग कर लिया तो समझ लीजिए कि नंबर बहुत अच्छा मिलेगा। ठीक है, तो इस डेटा को एकदम याद रख लीजिए, एकदम रट लीजिए। देखिए, दो हज़ार पाँच छः में इनकी संख्या पैंसठ करोड़ थी, जो कुल आबादी के पचपन दशमलव एक प्रतिशत था, और दो हज़ार पंद्रह सोलह में यह घटकर सैंतीस करोड़ हो गया और प्रतिशत के रूप में यह घटकर सत्ताईस दशमलव एक प्रतिशत हो गया। और वर्ष दो हज़ार इक्कीस तेईस में इसकी संख्या घटकर तेरह हो गया और प्रतिशत घटकर सोलह दशमलव चार प्रतिशत हो गया।
करोड़।
तो ये फैक्ट याद रखिएगा, बहुत यूजफुल है, इसको मिस मत करिएगा। आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार दो हज़ार तेईस चौबीस में जीडीपी ग्रोथ रेट छः दशमलव पाँच प्रतिशत होगा। भारत के अर्थशास्त्री अरविंद पनगड़िया के अनुसार दो हज़ार सत्ताईस अट्ठाईस तक भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था होगी। वैसे जीडीपी पीपीपी के मामले में भारत ऑलरेडी दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। ठीक है, ये तथ्य याद रखिए। परचेजिंग पावर पैरिटी या पीपीपी के मामले में भारत ऑलरेडी तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है, जिसमें पहले रैंक पर चीन है, दूसरे रैंक पर यूएसए है। यहाँ पर ये जो बात कर रहे हैं वो नॉमिनल जीडीपी की बात कर रहे हैं, जिसमें भारत अभी पांचवें रैंक पर है, जिसमें शीर्ष पर यूएसए है, सेकेंड रैंक पर चाइना है, थर्ड रैंक पर जापान है और फोर्थ रैंक पर जर्मनी है। तो इन तथ्यों का प्रयोग मेंस में खूब करिए, नंबर उससे मिलता है। और पांचवें रैंक पर चूंकि भारत है ही, और चूंकि भारत का विकास दर इतना अच्छा बना हुआ है तो उससे आईएमएफ एक आकलन लगा रहा है कि वर्ष 2023 में भारत और चीन विश्व के विकास का इंजन होंगे, क्योंकि विश्व की अर्थव्यवस्था के ज़्यादातर देशों की अर्थव्यवस्था की विकास दर कम होगी, जबकि भारत और चीन का विकास दर उच्च बना रहेगा। देखिए, अभी हम लोग जीडीपी ग्रोथ की बात कर रहे थे। देखिए, ये जीडीपी ग्रोथ का एक डेटा है और इसमें सभी संस्थाओं द्वारा जो जो आकलन किया गया है सब एक जगह पर है, ठीक है। तो इसको सेव करके रख लीजिए, इसका PDF नोट्स आपको मिलेगा telegram channel पर, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए और उसको सेव रख लीजिए, क्योंकि ये बहुत यूज़फुल है। और ऐसे एक ही जगह पर सारे आंकड़े जल्दी मिलते नहीं हैं, ठीक है। बाई चांस एक जगह था न्यूज़पेपर में तो मैंने कलेक्ट कर लिया आपके लिए, तो देख लीजिएगा इसको। इसमें विदेशी मुद्रा भंडार और जीडीपी के अनुपात में राजकोषीय घाटे की भी स्थिति दी गई है। तो ये बहुत यूज़फुल डेटा है, प्री के लिए भी और मेंस के लिए भी। आर्थिक सर्वेक्षण में बताया गया है कि लगातार सप्लाई या पूर्ति बनाए रखने के लिए स्ट्रैटेजिक मिनरल रिजर्व या रणनीतिक खनिज भंडार बनाए जाने की ज़रूरत है। भारत सरकार पूरे देश में 5G और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को बढ़ावा देने के लिए लगातार प्रयासरत है। इसको पहले भी बताया गया है। इसके तहत 5G के एप्लीकेशंस के विकास के लिए 100 लैब्स स्थापित किए जाएंगे और एआई के लिए 3 सेंटर ऑफ एक्सीलेंस की स्थापना की जाएगी। और भारत के कुछ निवेशक विदेश में भी एआई लैब स्थापित कर रहे हैं ताकि वहाँ की गुणवत्ता को सीखा जा सके या वहाँ के ज्ञान को अपने देश में लाया जा सके और उसका लाभ उठाया जा सके। इसी के तहत अडानी ग्रुप ने इजराइल के तेल अवीव में अपना एक एआई लैब स्थापित किया है। इससे भारत के टेक इकोसिस्टम को बढ़ावा मिलेगा। भारत सरकार बजट में प्रयास कर रही है और भारत की कंपनियां भी लगातार उसके लिए प्रयासरत हैं कि भारत के टेक इकोसिस्टम में डेवलपमेंट हो, विकास हो, ताकि भारत के डिजिटल व्यवस्था में विकास हो, जिससे भारत के विकास को नया आयाम मिले। और याद रखिएगा कि हम लोग इस समय औद्योगिक क्रांति 4.0 के दौर में हैं, जिसमें एआई की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है। इस कारण भारत सरकार इतना ज़्यादा जोर दे रही है डिजिटल लैब्स पर, एआई पर, 5G पर, क्योंकि आने वाले भविष्य में वही देश हीरो है जिसके पास तकनीक है। चैट जीपीटी एक महत्वपूर्ण इनोवेशन या नवोन्मेषण माना जा रहा है और इसी के जवाब में गूगल अपना एक लैम्डा नाम का प्लेटफॉर्म ला रहा है। ये भी एआई आधारित होगा और ये एआई के उपयोग और क्षमताओं से संबंधित लेख है, इसको जरूर देख लीजिएगा। इसमें बताया गया है कि किस तरह से एआई हमारे जीवन के लिए महत्वपूर्ण हो चुका है। सॉफ्टवेयर तकनीक के युग में हम लोग जैसे इंस्ट्रक्शंस लिख देते थे या जैसे प्रोग्रामिंग कर देते थे, सॉफ्टवेयर बस वैसे ही काम करती थे। लेकिन अभी क्या है, जो एआई का एज है उसमें हमने एक बार एआई डेवलप कर दिया, अब वो खुद से सीख रही है और खुद से अपना विकास कर रही है। तो चीज़ें बदल चुकी हैं। पहले चीज़ें लिमिटेड थीं, अब क्षमताएं अनंत हो चुकी हैं।
उत्तरी बंगाल में भारतीय सेना के नेतृत्व में त्रिशक्ति प्रहार नाम का युद्ध अभ्यास किया गया है, जिसमें भारतीय सेना, वायुसेना और सीएपीएफ के जवानों ने भाग लिया है। इसके अलावा भारतीय वायुसेना पूर्वी सेक्टर में पूर्वी आकाश नाम से अभ्यास करेगी। भारत के पश्चिमी तट पर फ्रेंच नेवी और भारतीय वायुसेना के विमानों ने एक साथ उड़ान भरे हैं। यूक्रेन युद्ध से शिक्षा लेते हुए भारत मानव रहित विमानों या यूएवी और मिसाइलों को मुख्य खतरा मानकर अपनी सुरक्षा तैयारियों को नई धार देगा। अभी देखिए, मैं बार बार आपको बता रहा हूँ कि एआई का एज है, तो हो सकता है कि भविष्य में युद्ध में भी एआई आधारित तकनीकों का प्रयोग किया जाए। तो भविष्य में चीज़ें बदल रही हैं, अब चीज़ें पहले की तरह नहीं रह गई और देश वही हीरो है जिसके पास तकनीक है। पहले तलवार लेके युद्ध करने चले आते थे, अब तलवार का दौर ख़त्म हो चुका है, अब दिमाग का दौर है। भारत जल्द ही अपना उपग्रह आदित्य लॉन्च करेगा, जो सूर्य की परिक्रमा करेगा या सूर्य और उसके कोरोना से संबंधित जानकारियाँ जुटाएगा। तो कोरोना क्या है? कोरोना सूर्य के वायुमंडल को कहते हैं। असल में कोई भी तारा हो, उसका जो वायुमंडल है उसको कोरोना कहा जाता है। तो यह इसके वायुमंडल और इससे संबंधित अध्ययन करेगा और भारत के या भारत के वैज्ञानिकों के ज्ञान में इजाफा करेगा या नए तथ्य प्रस्तुत करेगा। रिसर्चर्स या अन्वेषकों ने एक मशीन लर्निंग प्रणाली प्रस्तुत की है जो अंतरिक्ष से आने वाले अनयूजुअल या अलग रेडियो सिग्नल की पहचान करेंगे। ये ऐसे रेडियो सिग्नल का पहचान करेंगे जो विशेष हो, जो विशिष्ट हो, थोड़ा अलग हो, ठीक है, तो जिससे हो सकता है कि किसी नई चीज़ का अनुमान लगाया जा सके। भारत और कनाडा के वैज्ञानिकों ने हाइड्रोजन से निकलने वाली रेडियो सिग्नल को पकड़ने में सफलता प्राप्त की है और समुद्री जल को विघटित कर ग्रीन हाइड्रोजन बनाने में सफलता मिली है। अगर ये पूरी तरह सफल रहा और इसका वाणिज्यिक उत्पादन हो पाया तो यह मानव जीवन में क्रांति ला देगा। और ये समझ लीजिए ना कि बिजली इतना सस्ता हो जाएगा आप सोच नहीं पाएंगे। माने पचास रुपये का बिजली में साल भर यूज़ करिए, गाड़ी चलाते रहिए, ईंधन का कोई खर्च ही नहीं है। मतलब आप सोच, हमारे आपके कल्पना से परे है ये इतना सस्ता होगा। कैसे पहले मोबाइल बहुत महंगा हुआ करता था, कॉलिंग बहुत महंगा था, अब फोर जी आया, फाइव जी आया, सस्ता हो गया। सेम वही हालत है, अगर हाइड्रोजन का प्रॉपर डेवलपमेंट हो गया तो चीज़ें बहुत सस्ती हो जाएंगी, हमारे कल्पना से भी ज़्यादा। फ्री नहीं होगा क्योंकि कुछ ना कुछ कॉस्ट तो आएगा ही, और फ्री की चीज़ें अच्छी होती नहीं हैं, और हम लोग फ्री की चीज़ों की कदर नहीं करते। प्रकृति ने हमें वायु फ्री में दे रखा है, उसको हम लोग गंदा करते रहते हैं। पानी फ्री में दे रखा है, उसको भी हम लोग गंदा करते रहते हैं। प्रदूषण हर जगह फैला रखे हैं। तो इसलिए अगर कोई मूल्य चुकाते हैं तो उस चीज़ का महत्व बना रहता है। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी और पृथ्वी विज्ञान मंत्री ने कहा है कि देश में भूकंप की पूर्व चेतावनी प्रणाली मौजूद नहीं है, तो अगर कोई भूकंप आए तो बचने के तरीकों पर ध्यान दीजिए। भूकंप की शक्ति की माप सिस्मोग्राफ से किया जाता है। इसके अलावा भूकंप में तीन तरंगें चलती हैं, पी या प्राइमरी वेव्स, एस या सेकेंडरी वेव्स, एल या लव वेव्स। ये एल वेव्स ही सबसे खतरनाक होते हैं, यही सबसे विनाशकारी होते हैं। अभी हाल में तुर्की में भूकंप आया है, इसलिए भूकंप को पढ़ लीजिएगा। अगर मेंस है तो हो सकता है मेंस में लिखने को आ जाए, प्री है तो हो सकता है इसका कोई तथ्य पूछ ले। मैक्सिको में एक ज्वालामुखी फूट गया है। ये मैक्सिको के प्यूबला में स्थित पो पोक्टेपेटस ज्वालामुखी है। ज्वालामुखी क्या है इसका एक अध्ययन जरूर कर लीजिए। ला नीना के कारण कश्मीर में कम हुई बर्फबारी और तापमान सामान्य से अधिक रहे। देखिए दो कॉन्सेप्ट याद रखिएगा, ला नीना और अल नीनो, ठीक है। अल नीनो और ला नीना ये दोनों विरोधाभासी चीज़ें हैं, इसको याद रखिएगा और एक बार देख लीजिएगा, यहाँ से प्रश्न आएगा ही आएगा। जब एल नीनो वाली धारा चलती है पश्चिमी प्रशांत महासागर में या पूर्वी हिंद महासागर में, तो मानसूनी क्षेत्रों में वर्षा या तो बहुत कम होती है या तो नहीं होती है, और ला नीना में इसका ठीक उल्टा होता है। तो इसको याद रखिएगा क्योंकि इस वर्ष से चर्चा का विषय बना हुआ है। आर्थिक समीक्षा के अनुसार 2025 में भारत अपने जीडीपी का ढाई प्रतिशत स्वास्थ्य पर खर्च करेगा, जिससे भारत के स्वास्थ्य क्षेत्र में तेजी से सुधार होगा। कैंसर जैसी बीमारियों का कारण कीटनाशक और उर्वरक को माना जाता है, यह कितना सत्य है इसकी जांच एम्स करेगा और इसके लिए उन्होंने विशेष मशीन लगवा रखा है जो जांच करके बताएंगे कि इस बीमारी का कितना कारण उर्वरक और कीटनाशक है। गर्भाशय ग्रीवा कैंसर या सर्वाइकल कैंसर के बचाव के लिए एक टीका सर्वावैक को राष्ट्रीय टीकाकरण मिशन में शामिल किया गया है और इसकी शुरुआत जून में होगी। इस टीके का निर्माण सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया द्वारा किया गया है। इंदौर में ग्रीन कॉरिडोर बनाकर तीन लोगों को अंग प्रत्यारोपित किया गया है। ग्रीन कॉरिडोर का मतलब होता है किसी नियत दूरी तक के रास्ते को कुछ समय के लिए एक विशेष वाहन के लिए रोक देना, ताकि उस समय वहाँ से वह वाहन या एम्बुलेंस जिसमें अंग या मरीज है सही समय पर हॉस्पिटल पहुँच सके। मध्य प्रदेश में इस घटना में एक ब्रेन डेड मरीज के तीन अंगों को अन्य मरीजों को प्रत्यारोपित किया गया और उनके जीवन की रक्षा की गई। भारत में अंगदान अभी उतना प्रचलित नहीं है, जिसके कारण कई लोग अंग के अभाव में मर जाते हैं। मान लीजिए किसी का किडनी फेल हो गया तो उनको किडनी डोनर नहीं मिल पाता, इस कारण उनकी मृत्यु हो जाती है। लेकिन कई सारे देश हैं जिन्होंने अंग दान से संबंधित विशेष राष्ट्रीय नीति बना रखी है, तो वहाँ पर लोगों की मृत्यु इस कारण बहुत कम होती है।
एक नए जैविक पदार्थ का निर्माण किया गया है जो हृदय या हार्ट के टिश्यू या ऊतकों की मरम्मत करेगा। असल में होता क्या है कि जब हार्ट अटैक होता है तो मरीज के हृदय का कुछ भाग प्रभावित होता है और वो काम नहीं कर पाता, ठीक है। तो अब इस पदार्थ का जब प्रयोग किया जाएगा तो वह जो प्रभावित हिस्सा है वह फिर से एक्टिव हो जाएगा, जिससे हार्ट के पेशेंट फिर से रिकवर हो जाएंगे। माने ये बहुत ही मॉडर्न चीज़ है और अगर ये सफल हुआ तो हार्ट अटैक के पेशेंट्स के लिए ये रामबाण होगा। यूरिन में एक विशेष ब्रेन प्रोटीन की मौजूदगी की जांच से ब्रेन में ट्यूमर का पता लगाया जा सकता है। अमेरिका में आई ड्रॉप से इन्फेक्शन की सूचना मिली है, जिससे दवा उत्पादक कंपनी ने यूएस में अपनी दवा को बाज़ार से वापस लेने का आदेश दिया है। अभी हाल में ऐसी कई घटनाएं सामने आई हैं जिससे ऐसा प्रतीत होता है कि संभवतः भारत के खिलाफ कोई षड्यंत्र चल रहा है, लेकिन अभी इसकी जांच चल रही है तो जल्द ही सत्य सामने आ जाएगा। भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान या आईवीआरआई बरेली द्वारा एक कोलेजन जेल तैयार किया गया है जो पशुओं के घाव को तेज़ी से भरेगा। और एक शोध द्वारा पता चला है कि भारत के देसी गायों में बीमारियों से लड़ने की अद्भुत क्षमता होती है। ब्राज़ील में मछुआरों का एक वर्ग या एक समूह डॉल्फिन की सहायता से मछली पकड़ते हैं। इनमें इन डॉल्फिन से जितना ज़्यादा तालमेल होता है वो उतनी ज़्यादा ही मछलियाँ पकड़ते हैं। जीवन के इतिहास में किसी जीव का जन्म अरबों साल पहले हुआ, तब से अब तक अनगिनत प्रजातियां आईं और चली गईं, जन्मी और विलुप्त हुईं। प्रजातियों का यह विलुप्त होना सदैव से जारी रहता है, ठीक है। ये लगातार चलने वाली प्रक्रिया है, सतत चलती रहती है। एक नई प्रजाति बनती है, एक प्रजाति विलुप्त होती है, लगातार चलती रहती है, ठीक है। ये कोई अचानक होने वाली घटना नहीं है। लेकिन कभी-कभी होता क्या है कि इसकी गति बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, जिसे हम मास एक्सटिंक्शन या महाविलुप्ति कहते हैं। और वर्तमान में छठा महाविलुप्ति का दौर चल रहा है और मानवीय गतिविधियों ने इसको बहुत तीव्रता प्रदान कर दी है, बहुत तेज़ी से बढ़ गया है मानवीय गतिविधियों के कारण। और इस लेख में यही बताया गया है कि दुनिया की कई प्रजातियां मानवीय गतिविधियों के कारण विलुप्ति के कगार पर खड़ी हैं, लेकिन मानव प्रकृति से अलग नहीं है। अगर ऐसी ही प्रजातियां विलुप्त होती रहीं तो मानवीय अस्तित्व पर भी खतरा उत्पन्न हो सकता है। हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा स्थापित एक कमेटी ने एंडेंजर्ड ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की सुरक्षा के लिए सिफारिश की है, जिसके तहत राजस्थान के थार रेगिस्तान और गुजरात के रण में लो वोल्टेज तारों को अंडरग्राउंड किया जाएगा, जिससे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के जीवन को क्षति कम हो और ये सामान्य जीवन जी सके और इनकी संख्या बढ़ सके और भारत की जैव विविधता में वृद्धि हो सके।
The nodal centre for biological innovation NCBI द्वारा केरल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट में सिन्ना स्पेक्टेबिलिस नामक आक्रामक पेड़ की प्रजाति के प्रबंधन की प्लान बनाई गई है। इसके तहत इन पेड़ों को हटाया जाएगा क्योंकि सिन्ना स्पेक्टेबिलस यहाँ के स्थानीय प्रजातियों के लिए खतरा बन रही है। विशेषज्ञों का कहना है कि हरियाली के विकास पर ज़्यादा ध्यान देने के कारण वायु प्रदूषण के नियंत्रण पर ध्यान नहीं दिया गया। इसके अलावा 19 प्रतिशत वायु प्रदूषण का जिम्मेदार बायोमास को जलाना है। बायोमास क्या है? बायोमास का सीधा मतलब समझिए, किसी भी जीव के अंदर पानी को हटाने के बाद जितना कुछ बचता है वही बायोमास है। ठीक है, इसके तहत लकड़ी से लेके वो सभी चीज़ आएंगे जो जीवाश्म से संबंधित हैं। दिल्ली सरकार द्वारा एक वेबसाइट लॉन्च किया गया है जिसमें वायु प्रदूषण से संबंधित रियल टाइम डेटा उपलब्ध होगा, जिससे दिल्ली में वायु प्रदूषण नियंत्रण करने में मदद मिलेगी। और इस वायु प्रदूषण से गर्भावस्था पर सीधे प्रभाव पड़ता है, इसलिए भी सरकार इसको नियंत्रित करने के लिए लगातार प्रयासरत है। ये आंकड़ा जी ट्वेंटी के जीवाश्म ईंधन और गैर जीवाश्म ईंधन के ऊर्जा उत्पादन संबंधित है, जिसमें फ्रांस और ब्राज़ील प्रतिशत के रूप में सबसे ज़्यादा गैर जीवाश्म ईंधन से ऊर्जा का उत्पादन करते हैं। लेकिन चूंकि ये देश छोटे हैं और हम लोग का देश जो है भारत और चीन बड़ा है, तो हो सकता है कि भारत में मात्रात्मक रूप में ज़्यादा हो, परसेंटेज के रूप में भले कम हो, ठीक है, लेकिन इस तथ्य को याद रखिएगा, ये सारे फैक्ट्स बहुत यूज़फुल हैं और आपके मेंस में बड़ा काम आएगा। प्री में तो इससे प्रश्न बनेगा ही बनेगा। देखिए ये आंकड़ा जो है जी ट्वेंटी देशों से संबंधित है, जिसमें इन देशों के रेल, सड़क, इंटरनेट, मोबाइल यूज़र्स और ऊर्जा से संबंधित आंकड़ा दिया हुआ है। इसमें सड़क, रेल आदि में भारत की स्थिति बहुत अच्छी है। यहाँ पर देखिए प्रति सौ स्क्वायर किलोमीटर में भारत में कितना एक सौ तिरानवे किलोमीटर सड़क है। बाकी देशों की स्थिति देख लीजिए, यह तुलनात्मक तथ्य है, बड़ा महत्वपूर्ण है। और इसमें यह भी बताया गया कि मोबाइल यूज़र, इंटरनेट यूज़र कितने हैं, मोबाइल सब्सक्राइबर कितने हैं, ऊर्जा का यूज़र कितना है। देखिए परसेंटेज के रूप में भारत में भले कम हो, लेकिन भारत की आबादी इतनी ज़्यादा है या चीन की आबादी इतनी ज़्यादा है कि वो प्रतिशत के रूप में कम होने के बाद भी आंकड़ों के रूप में या संख्यात्मक रूप में ज़्यादा ही रहेंगे। भारत, यूएई और फ्रांस ऊर्जा और रक्षा के क्षेत्र में सहयोग बढ़ाएंगे। और इसी दौरान भारतीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के अध्यक्ष साबा कोरोसी को यूएनएससी में या यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में आज के भू राजनीतिक वास्तविकता के अनुसार परिवर्तन करने की बात कही है। अच्छा, भू राजनीतिक क्या है? भू राजनीतिक माने किसी भी देश की वो भौगोलिक परिस्थिति जिसके कारण वह किसी विशेष राजनीति से प्रभावित है। जैसे मान लीजिए कि भारत का पड़ोसी पाकिस्तान है, तो यहाँ की भू राजनीतिक स्थिति ऐसी बनी हुई है कि भारत को सीमा की रक्षा करनी है। अब भारत का जो समुद्री सीमा है वहाँ पे भारत को नेवी लगाना पड़ेगा। अब नेवी को पाकिस्तान बॉर्डर पर थोड़ी लेकर चले जाएंगे भाई, पाकिस्तान के समुद्री बॉर्डर पर लेकर जाएंगे। अब अफगानिस्तान में नेवी का क्या काम है वहाँ पे, समझ रहे हैं ना। तो इसी को भू राजनीति कहते हैं कि ग्लोब में अपनी स्थिति के कारण जो स्थिति बनती है उसको भू राजनीतिक स्थिति कहते हैं। और यूएनजीए या यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के अध्यक्ष साबा कुरैशी का कहना है कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद आज के वास्तविकता को प्रदर्शित नहीं करता है, इस कारण कई सारी चुनौतियों का सामना नहीं कर पाता। लेकिन जनरल असेंबली यूनाइटेड नेशन में सुधार पर बटी हुई है, जो इसके सुधार में सबसे बड़ी बाधा है। नेपाल के पूर्व प्रधानमंत्री और गृह मंत्री रवि लमिछाने को पुनः अपने देश की नागरिकता प्राप्त हुई। इनकी नागरिकता अवैध घोषित होने के कारण इनको अपने पद से इस्तीफा देना पड़ा था। पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में ट्रांसपोर्टेशन के दौरान रेडियोधर्मी या रेडियो एक्टिव कैप्सूल खो गया था और उसको खोजने का प्रयास बहुत ज़्यादा जारी था, क्योंकि ये बहुत चिंता का विषय था, ये खतरनाक था और ये सिक्के से भी छोटा था। बाद में इसको खोज लिया गया। अब ऑस्ट्रेलिया के पाँच डॉलर के नोट पर ब्रिटिश राजतंत्र का चिन्ह नहीं होगा, इसके स्थान पर ऑस्ट्रेलिया के किसी प्रतीक का तस्वीर उसमें लगाई जाएगी। हालांकि महाराज चार्ल्स तृतीय की तस्वीर सिक्कों पर नजर आने की संभावना है। यूके या यूनाइटेड किंगडम में टीचर से लेकर ट्रेन व बस ड्राइवर तक सैलरी में वृद्धि के लिए हड़ताल पर हैं। इस तरह यूके की हालत बहुत ख़राब है और फिलहाल इसमें सुधार की गुंजाइश अभी कम ही दिख रही है। इन जैसे देशों की आर्थिक स्थिति तभी तक अच्छी रहती है जब तक इनके पास शोषण का कोई अवसर होता है। अभी कुछ दशक पहले ही, ठीक है, अभी कुछ दशक ही नहीं हुआ है कि जब इनका सूर्य कहीं अस्त नहीं होता था और अब इनके मोहल्ले में अंधेरा है। वास्तव में इनके यहाँ जो रोशनी भी है ना, उस रोशनी का ईंधन हमारा रक्त है। ये हम भारतीयों के रक्त पर ही अपने यहाँ रोशनी किए हुए हैं और इन लोगों ने भारतीयों के शोषण से ही समृद्धि प्राप्त की थी। शोषण का अवसर समाप्त हुआ और इनकी समृद्धि भी समाप्ति के कगार पर है। तो इन लोगों ने आज जितना भी महल खड़ा किया है वो सारा हमारा संसाधन है। ब्रिटेन के कंजर्वेटिव पार्टी के चेयरमैन नाधिम जहावी पर भ्रष्टाचार का आरोप लगा है, जिसके बाद ब्रिटिश प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने उनको पार्टी से बाहर कर दिया है। पूर्व ब्रिटिश प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने यह आरोप लगाया है कि पुतिन ने उनको मिसाइल से हमले करने की धमकी दी थी, जिसे रूस ने नकार दिया है।
फिलीपींस ने अपने यहाँ सैन्य अड्डों पर अमेरिका को पहुँच प्रदान की है, जिससे अमेरिका चीन के विस्तारवादी नीति को संतुलित करने का प्रयास करेगा। और चीन का एक गुब्बारा अमेरिका और लैटिन अमेरिका में देखा गया, जिसे अमेरिका या बाकी देश एक जासूसी यंत्र कहते हैं, और चीन कह रहा है कि ये मौसमी यंत्र है, मौसम की जांच के लिए है, और गलती से वहाँ चला गया। तो भैया गलती एक जगह करते हो, गलती बार बार हो रहा है, ऐसा बलून हर जगह देखा गया है। ईरान और रूस अपने ऊपर लगाए गए प्रतिबंधों के प्रभाव को कम करने के लिए अपने बैंकों को लिंक करने की योजना बना रहे हैं। अगर इनका सिस्टम एक दूसरे से लिंक हो जाएगा तो एक दूसरे से व्यापार करने में इनको सहजता होगी। भारत की अंडर 19 महिला क्रिकेट टीम ने टी ट्वेंटी विश्व कप जीत लिया है, जिसमें भारतीय टीम ने इंग्लैंड के टीम को पराजित करके यह विश्व कप जीता है। तो हम लोग की छोड़ियाँ छोड़ों से कम ना है। और लखनऊ के इकाना स्टेडियम के क्यूरेटर को सही पिच नहीं तैयार कर पाने के कारण उनको हटा दिया गया है। क्यूरेटर क्या होता है? क्यूरेटर काम है पिच तैयार करना, इतना याद रखिएगा, ठीक है, हो सकता प्रश्न आ जाए। ऑनलाइन गेमिंग पर टैक्स बढ़ा दिया गया है, इसे शुद्ध जीत का 30% दर से लगाया जाएगा। इसमें 10,000 की सीमा हटा दी गई है, क्योंकि पहले होता क्या था कि अगर कोई व्यक्ति 10,000 से ज़्यादा जीतता है तो टैक्स काट के पैसा मिलता था, लेकिन 10,000 से कम में पूरा पैसा मिल जाता था। लेकिन अब ऐसा नहीं रह गया है। अब अगर कोई भी जीत होती है, कोई भी राशि मिलती है, तो उस पुरस्कार का 30% काट कर, टैक्स काट कर ही धनराशि विजेता को दी जाएगी। सर्बिया के खिलाड़ी नोवाक जोकोविक सर्वाधिक ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड स्लैम जीतने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। या उनका दसवां ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड स्लैम था और नोवाक अब तक कुल 22 ग्रैंड स्लैम जीत चुके हैं। तो पुरुषों में सर्वाधिक ग्रैंड स्लैम के मामले में नोवाक सेकंड रैंक पर हैं। तो प्रश्न यह है कि सर्वाधिक ग्रैंड स्लैम किसने जीता है? तो सर्वाधिक ग्रैंड स्लैम राफेल नडाल के नाम पर है। अब तक यह पूरा वीडियो UPSC, स्टेट PCS और सभी एक दिवसीय परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण था, किंतु आगे का वीडियो केवल UPSC और स्टेट PCS के लिए विशेष रूप से उपयोगी है या महत्वपूर्ण है। देखिए, ये लेख बजट और जीडीपी से संबंधित है, जिसमें बताया गया है कि बजट में क्या प्रावधान किए गए हैं और क्या करने चाहिए और उसके क्या प्रभाव होंगे।
हाल ही में हिंडनबर्ग नामक अमेरिकी फर्म द्वारा एक रिपोर्ट पब्लिश करने के बाद भारतीय कंपनी अडानी ग्रुप के शेयर में भारी गिरावट हुई है, जिसको इस लेख में भारतीय उद्यमों के खिलाफ षड्यंत्र माना गया है। वैसे और भी न्यूज़ इस तर्क को बल प्रदान करते हैं, जैसे कई भारतीय कंपनियों की दवाइयों का दुष्प्रभाव विदेशों में देखने को मिल रहा है, जबकि इन्हीं कंपनियों की दवाओं का भारत में ऐसा कोई दुष्प्रभाव देखने को नहीं मिल रहा है। ठीक है, दूसरी तरफ षड्यंत्र के विचार को भी सही मानने वालों की कमी नहीं है, लेकिन हमको केवल एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना होगा। अगर इस पर भारत सरकार या सर्वोच्च न्यायालय कोई भी टिप्पणी करती है तो वही हमारे प्रश्न का निष्कर्ष होगा। अगर भारत सरकार और सर्वोच्च न्यायालय में विरोधाभास होता है तो हमें सर्वोच्च न्यायालय के आदेश को प्राथमिकता देनी होगी। याद रखिएगा, जब भी मेंस में प्रश्न लिखिए इन चीज़ों का जोर ध्यान दीजिए। अपने राष्ट्रीय संस्थाओं के विचारों का पूरा सम्मान करिए। अगर आप उनके खिलाफ लिखते हैं तो नंबर बहुत अच्छा मिलना मुश्किल हो जाता है। ये लेख वर्ष 2022 में भारत के निर्यात से संबंधित है। अगर UPSC देना है तो उसके बाद देख लीजिएगा कि इसमें किस किस सेक्टर में एक्सपोर्ट ज़्यादा हो रहा है। ठीक है, हो सकता है कि मेंस में ऐसा कुछ प्रश्न बन जाए। देखिए, ये लेख भी टैक्स से संबंधित है, ये टैक्स में सुधार से संबंधित है। इस वर्ष टैक्स रिजीम में परिवर्तन किया गया है, जिससे टैक्स देने वालों को सुविधा होगी। वहीं दूसरा लेख इस विषय पर केंद्रित है कि क्या धनाढ्य लोग टैक्स देते समय अपनी वास्तविक आय बताते हैं। इसके अलावा इसमें आर्थिक विषमता की बात भी की गई है। देखिए, ये लेख बजट में राजकोषीय स्थिति से संबंधित है। इसमें बताया गया है कि इस वर्ष का बजट राजकोषीय दृष्टि से महत्वपूर्ण है। इसके अलावा इसके राजकोषीय प्रबंधन पर भी जोर दिया गया है। ये लेख मध्यम वर्ग से संबंधित है, जो हर वर्ष कई सुधारों की उम्मीद किए रहता है, लेकिन उसको कुछ खास मिलता है नहीं। वो अलग बात है कि ये लोग किसी भी देश के विकास में सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अगर किसी देश को नष्ट करना है तो उस देश के मध्यम वर्ग को नष्ट कर दीजिए, वह देश खुद ही समाप्त हो जाएगा, पिछड़ जाएगा। आप देखिए, भारत में अंग्रेज़ तभी तक बने रह पाए जब तक मध्यम वर्ग उनके साथ था। मध्यम वर्ग जैसे ही उनके खिलाफ हुआ, सारा सिस्टम उनके खिलाफ हो गया। तो मध्यम वर्ग किसी भी देश के विकास में सर्वाधिक महत्वपूर्ण लोग हैं। ये लेख गरीबी से संबंधित है। कोई भी देश अपने देश के गरीबों को गरीबी से निकालने का सारा प्रयास करता है और भारत भी उनमें से एक है। इसी कारण वर्तमान में बहुआयामी गरीबी को कम करने में बहुत सफलता मिली है। आज़ादी के वक्त भारत में 90 प्रतिशत आबादी गरीब थी। दो हज़ार पाँच छः में बहुआयामी गरीबी घटकर पचपन दशमलव एक परसेंट हो गई, जो 2021 से 23 में घटकर सोलह दशमलव चार परसेंट बची है। अगर संख्या के रूप में देखें तो यह तेईस करोड़ के आसपास है। अगर इसे ही दूसरे नज़रिए से देखें तो पता चलेगा कि देश में गरीबी हटाने के नाम पर जितना खर्च किया गया, अगर उनको गरीबों में ऐसे ही बांट दिया जाए तो उनकी गरीबी खुद ब खुद समाप्त हो जाएगी।
इन्हीं गरीबों या निम्न आय से संबंधित लोगों के लिए मनरेगा योजना में रिफॉर्म या सुधार की ज़रूरत पर लेख लिखा गया है, ताकि इसमें होने वाले भ्रष्टाचार और कई समस्याओं का निराकरण किया जा सके और ज़रूरतमंद की ज़रूरतों को पूरा किया जा सके। ये लेख सहकारिता या कोऑपरेटिव क्षेत्र से संबंधित है। सहकारी समितियाँ या कोऑपरेटिव सोसाइटियों ने देश में गरीबी हटाने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा की है। इसके अलावा इनका देश के विकास में बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान है। मोटे अनाजों को गरीबों का भोजन माना जाता है और इनके कई लाभ होते हैं। इस कारण भारत सरकार इनका पुरजोर प्रचार कर रही है और भारत सरकार के प्रयास के कारण ही इस वर्ष मिलेट वर्ष मनाया जा रहा है, ताकि लोग इसका ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करें, जिससे लोगों के स्वास्थ्य में सुधार हो, जीवन शैली में सुधार हो। ये कई समस्याओं का समाधान है। आपने सोलर एनर्जी के कई आयामों के बारे में पढ़ा होगा, उसके कई लाभों के बारे में पढ़ा होगा, लेकिन यह लेख बता रहा है कि सौर ऊर्जा हमारा बेस्ट ऑप्शन नहीं है, क्योंकि सौर ऊर्जा लगातार नहीं मिलता, मतलब कि ये दिन में उपलब्ध होता है, रात में नहीं। इसके कारण बैटरी का कॉस्ट या खर्च भी शामिल होता है। तो ये लेख आपके सौर ऊर्जा से संबंधित सोच को एक नया आयाम देगा और लेखन को एक नया नज़रिया देगा या विचार को बदल देगा। तो इसके बाद जरूर पढ़िए, इससे आपके लेखन को पूर्णता प्रदान होगी या पूर्णता के नज़दीक ले जाएगा ये। तो एक बार इसको देखिएगा, समझिएगा और लेखन में इसका संतुलित प्रयोग करिएगा। इस लेख में भारत में ऊर्जा क्षेत्र में होने वाले परिवर्तनों के लिए जो वित्तीय ज़रूरत है, जो जो फाइनेंशियल ज़रूरत है, जो फाइनेंस की ज़रूरत है, उस पर प्रकाश डाला गया है। और भारत में ऊर्जा के क्षेत्र में जो परिवर्तन हो रहा है उसमें सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका या उसके वित्तीयन में या उनके फाइनेंस में सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका बहुपक्षीय या मल्टीलेटरल BANK निभा रहे हैं। इसके बाद देख लीजिएगा, यूजफुल है ये। देखिए, इस लेख में ग्रीन एनर्जी की बात की गई है। तो ग्रीन एनर्जी या हरित ऊर्जा क्या है? हरित ऊर्जा ऊर्जा का वह स्रोत है जिसमें ऊर्जा उत्पादन की प्रक्रिया में प्रदूषण नहीं होता है, जैसे हाइड्रोजन ईंधन के जलाने से या हाइड्रोजन ईंधन के प्रयोग से केवल वाष्प का उत्सर्जन होता है, जिससे कोई प्रदूषण नहीं होता। उत्सर्जन के रूप में केवल जल की प्राप्ति होती है या जल वाष्प की प्राप्ति होती है, या फिर सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, पन बिजली आदि से भी किसी तरह का प्रदूषण नहीं होता। तो इस लेख में इसी हरित ऊर्जा के बारे में बताया गया है और इनका वित्तीयन और फाइनेंस पे भी विचार किया गया है। एक बार इसको देख लीजिएगा, ये भी महत्वपूर्ण है और यहाँ से एक प्रश्न जरूर आएगा। इस लेख में बताया गया है कि जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है या जो जलवायु परिवर्तन हो रहा है उससे हाइड्रो पावर उत्पादन में या जनरेशन में वृद्धि होगी, ठीक है। लेकिन क्यों? क्योंकि जलवायु परिवर्तन के कारण तापमान बढ़ रहा है तो बर्फ़ ज़्यादा पिघलेंगे, जब ज़्यादा बर्फ़ पिघलेंगे तो ज़्यादा पानी आएगा नदियों में, तो ज़्यादा उत्पादन होगा। लेकिन ये कब तक हो सकता है भाई? बर्फ़ की भी अपनी एक सीमा है, एक समय के बाद वो ख़त्म हो जाएंगे। ठीक है, तो ये जो वृद्धि है ये दीर्घकालीन नहीं है बल्कि ये अल्पकालीन है, क्योंकि एक समय के बाद ये नदियाँ सूख जाएंगी, फिर ये पनबिजली संयंत्र किसी काम के नहीं होंगे। यह लेख चीन के द्वारा लगातार महत्वपूर्ण रणनीतिक स्थलों पर अपने दावा करने से संबंधित है, जिसमें कई महत्वपूर्ण नदी क्षेत्र भी शामिल हैं। ठीक है, बस इसको देख लीजिएगा। इधर चीन नदी क्षेत्र हड़पने में लगा हुआ है, उधर पाकिस्तान सिंधु जल संधि का पालन नहीं कर रहा है, जिसके कारण भारत द्वारा पाकिस्तान को नोटिस भेजा गया है। और वैज्ञानिक चेतना के अवरोधक लेख में बताया गया है कि आज़ादी के बाद से अब तक वैज्ञानिक मामलों में बहुत कम शोध हुआ है। इसको कैसे बढ़ाया जाए ताकि वैज्ञानिक और तकनीकी प्रगति का रास्ता खुले। ये वैज्ञानिक और तकनीकी प्रगति समृद्धि के सोपान हो सकते हैं। और इस लेख में बताया गया कि कैसे हिंदी या क्षेत्रीय भाषा में अदालती कार्रवाई के रास्ते खुल रहे हैं, और ये बहुत महत्वपूर्ण लेख है, इससे प्रश्न बनना तय है, किसी न किसी पेपर में आएगा। किस पेपर में आएगा इसकी भविष्यवाणी तो की नहीं जा सकती, हम्म, लेकिन इसको एक बार देख लीजिएगा क्योंकि ये बहुत बड़ा परिवर्तन है। सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट पहले इसको डिनाई करते थे, अब उन्होंने इसके ट्रांसलेशन की सुविधा दे दी है, अनुवाद की सुविधा दे दी है। ठीक है, तो ये महत्वपूर्ण है। ये लेख डेमेंशिया नामक बीमारी से संबंधित है, उसके जागरूकता से संबंधित है, क्योंकि भारत में मानसिक बीमारियों पर बहुत ज़्यादा लोग जागरूक नहीं हैं या उसको बीमारी मानते ही नहीं हैं। इस कारण यह एक बहुत चिंता का विषय बना हुआ है, इस पर जागरूकता की ज़रूरत है। ठीक है, एक बार इसको देख लीजिएगा। ये लेख कैंसर की जागरूकता संबंधित है, क्योंकि हाल ही में भारत सरकार द्वारा एक विशेष कैंसर के टीके को राष्ट्रीय मिशन में शामिल किया गया है, इसलिए ये लेख बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। इसको देख लीजिएगा एक बार, क्योंकि अक्सर वही प्रश्न पूछे जाते हैं, अक्सर उन्हीं प्रश्नों को मेंस में शामिल किया जाता है जो उस वर्ष चर्चा का विषय बने हुए हैं, तो इसके बाद देख जरूर लीजिएगा। ये लेख ग्रामीण क्षेत्रों में स्पेशलिस्ट डॉक्टरों की कमी से संबंधित है, क्योंकि इस वर्ष हेल्थ सेक्टर में बजट में वृद्धि की गई है और भविष्य में हेल्थ सेक्टर के लिए बजट को और ज़्यादा बढ़ाने का लक्ष्य रखा गया है। इस कारण यह लेख महत्वपूर्ण है, इसलिए इसको देख लीजिएगा। और जल्द ही हम लोग आर्थिक समीक्षा पर एक वीडियो लाएंगे। अगर आपका UPSC है तो आपके लिए महत्वपूर्ण है, स्टेट PCS वालों के लिए इसके आंकड़े बहुत महत्वपूर्ण हैं, तो इसको चाहे आप खुद से पढ़ लीजिएगा या फिर इसका वीडियो जब बनाया जाएगा 10-15 दिन में तो उसको ज़रूर 2-4 बार देखिएगा। ठीक है, तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिए। और हम लोग लक्ष्य रखते हैं कि इस बार सब्सक्राइबर हम लोग हज़ार के आसपास पहुंचा दें, तो आप लोग साथ दीजिए, आप लोग सब्सक्राइबर बढ़ाइए और हम आपकी सफलता में आपका सहयोग करते हैं। क्योंकि जब सब्सक्राइबर बढ़ेंगे तो मैं अपनी टीम में बहुत सारे एक्सपर्ट्स को ले आऊँगा, ठीक है। तो एक समय ऐसी स्थिति आ जाएगी कि आपको वीडियो देखना है और एनसीईआरटी और कुछ एक दो किताबें पढ़नी होंगी बस, और आपको कुछ नहीं करना होगा, लेकिन मेहनत तो करना पड़ेगा, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद। लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिए।